कि अग्यों दोस्तों मैं ओम सुपला आज आप सभी के लिए प्रया वराण से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेस्टन लेकर आया हूं कि काफी बार एक्जाम में पूछा गया है यूपिस्टी के एक्जामों में विभिन प्रिदेशों के और ये काफी इंपॉर्ट हैं ध्याण से सुनिए उछा जा रहा आपसे अख़्भार में कौन्सा बिसायला तत्तों होता है कि काौन सा तत्तों है उतर है युंद आपका है अगला प्क्वेस्टिन से होता है, question दियान से सुनिए, रक्त कैंसर किस ऑदोगी क्रसाइन से होता है, तो यह है आपका benzene, benzene से blood cancer होता है, ठीक है, बenजीन का क्या होता है, तो C6 – H6 को benzene क्याते है, chemical formula benzene का यह ही है, C6 – H6 थाzel, बेंजीन का केमिकल फार्मूला है आप देखिए रक्त कैंसर को क्या नाम लेते हैं रक्त कैंसर का नाम क्या है तो जो लिकीमिया होता है लिकीमिया को रक्त कैंसर कहते हैं या ब्लट कैंसर कहते हैं और यह बेंजीन के कारण से होता है तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते ह किस देश में सरप्रथम अमलिय वर्षा हुई थी किस देश में सरप्रथम अमलिय वर्षा हुई थी तो स्वीडन में कहां हुई थी स्वीडन में अमलिय वर्षा सरप्रथम हुई थी ठीक है स्वीडन में हुई थी और किस सन में हुई थी 1972 इस भी में सरप्रसम अमलिय वर्था हुई थी चलिए अगला question देखते हैं Smoke City of India की उपमा किसे प्रदान की गई है question द्यान से सुनिए Smoke City of India की उपमा किसे प्रदान की गई है तो यह है आपका Kolkata Kolkata को क्या Smoke City of India कहा जाता है आप देखें यहाँ एक question आपको मैं और बता देता हूँ Kolkata किस नदी के किनारे बसा है तो हुगली नदी के किनारे बसा है अगला question बहुत important question है काफी बार इक जाओं पूछा गया है विभिन्दिक जाओं में डाप्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है किसमें किया जाता है डाप्सन इकाई का प्रयोग तो ओजोन परत की ओजोन परत की मोटाई मापने में इसका प्रयोग किया जाता है किसमें ओजोन परत की मोटाई मापने में इसका प्रयोग किया जाता है अब ओजोन का क्या फार्मूला होता है तो O3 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 का फार्मूला होता है ऐसे भी पोच्छा जा सकता है ओजोन के बारे में आपको O3 नाम देखे भी अगला question देखते हैं चलिए भारत में सबसे पहला जयो मंडलिये आरचित छेतर कहां अस्थापित हुआ question द्यान से सुनिए भारत में सबसे पहला जयो मंडलिये आरचित छेतर कहां अस्थापित हुआ तो नीलगिरी में कहां पर अस्थापित हुआ नीलगिरी में नीलगिरी में भारत का सबसे पहला जयो मंडलिये आरचित छेतर अस्थापित किया गया था चलिए अगला question देखते है राजियू गाधी राश्टिय उद्यान कहां अवस्तित है question ध्यान से सुनिए राजियू गाधी राश्टिय उद्यान कहां अवस्तित है तो ये करनाटक राज्जी में है कहां करनाटक राज्जी में करनाटक राजी में अवस्तित है चलिए अगला क्वेश्चन डाक्टर सलीम अली किस छेत्र के ख्याति लब्द ब्यक्तित्व थे फिर से सुनिए डाक्टर सलीम अली किस छेत्र के ख्याति लब्द ब्यक्तित्व थे तो ये पच्छी बैग्यानिक थे कौन थे पच्छी बैग्यानिक पच्छी बैग्यानिक और इन्हें ही क्या कहा जाता है वर्ड मैन आफ इंडिया कहा जाता है क्या कहा जाता है वर्ड मैन आफ इंडिया ही डाक्टर सलीम अली को कहा जाता है ये भी धान दीजे क्वेस्टन काफी पारी जाओं में ये भी क्वेस्टन भी पूछा गया है अगला क्वेस्टन हमारा है हांगुल क्या है बहुत नाम सुनेंगे वाप हांगुल क्या है तो हांगुल एक रेंडियर प्रजाति का म्रिग है क्या है है question इसी से related है हांगुल पर्योजना कब प्रारंब की गई question द्हान सब सुनुए हांगुल पर्योजना कब प्रारंब की गई तो 1970 सब्र्णवी में यह पर्योजना प्रारंब की गई थी हांगुल परियोजना 1970 एथा एक्टर सफील है न से सैवालों से आपके question में बिकल्प में दे सकता है पाउधों से सैवालों से इस तरह से तो आपको answer करना है सैवालों से question का answer होगा सैवालों से फिर से सुनिए इस question को पिर्थिवी पर अधिकांस oxygen उत्पादित होता है कहां से सैवालों से ठीक अगला question हमारा है कालेवन किस देश में पाए जाते हैं क्वेस्चन हमारा कालेवन किस देश में पाए जाते हैं तो यह है आपका जर्मनी जर्मनी में कैसे बन पाए जाते हैं कालेवन पाए जाते हैं जर्मनी में कालेवन पाए जाते हैं अगला क्वेस्चन हमारा है रेंडियर किस बायोम का जनतु है ठीक है रेंडियर किस बायोम का जनतु है तो यह है टुन्डरा बायोम का जनतु है और रेंडियर क्या होते हैं देखें जो टुन्डरा छेतर होते हैं वहाँ पे यह उत्ता गारी चलाने के काम यही आते हैं यही होते हैं रेंडियर ठीक है यह आतायत की काम में आते हैं अगला क्वुस्चन रहा है भारतिये बन्प्रवंधन सथान्थ कहां आवस्तित है श्क्त हूए प्रवंधन सथान्थ कहां आवस्तित है यह हुए आज के important question चलिए इसका revision कर लेते हैं जिससे यह पूरी तरह से याद हो जाएं तो आज का पहला question हमारा था अकबार में कौन सा विसायला तत्त होता है तो अकबार में लेड नामक विसायला जिसका symbol PB होता है अगला question हमारा रक्त cancer किस और दोगी करसायन से होता है तो रक्त cancer benzeen से होता किसे benzeen benzeen का नाम भी मैंने लिख दिया है chemical formula C6H6 होता है अगला question हमारा किस देश में सर प्रथम अम लिए वर्षा हुई थी acid crane कहां पे हुआ था तो स्वीडन में हुआ था 1972 में और मैंने आपको पहले इसके वाले वीडियो में बताया था कि acid crane में कौन-कौन से अमल होते हैं तो HNO3 होता है और H2SO4 होता है nitrogen और sulfuric acid इनका मिस्त्रण होता है हम लिए वर्षा में अगला question हमारा है smoke city of India कि उपमा किसे प्रदान की गई है तो smoke city of India कोलकत्ता को कहा जाता है किसको कोलकाता को अगला question हमारा है डापसन इकाई का प्रयोग किया जाता है तो डापसन इकाई का प्रयोग ओजोन परत की मुटाइम अपने में किया जाता है इसकी ओजोन परत की मोटाइम अपने में अगला कॉस्चिन है भारत में सबसे पहला जयो मंधली आरची छेतर कहाँ स्थापित हुँआ तो यह हुआ नीलगीरी में कहाँ नीलगीरी में स्थापित हुआ अगला question राजियु गाधी राष्टी उद्यान कहां अवस्तित है तो राजियु गाधी राष्टी उद्यान करनाटक राजी में अवस्तित है अगला question हांगुल क्या है तो हांगुल रेंडियर प्रजाज का एक उब्रिग है question अगला हांगुल परियोजना कब प्रारंब की गई तो हांगुल परियोजना 1970 इस भी में प्रारंब की गई next question प्रिथवी पर अधिकांस आक्सीजन उत्पादित होता है तो प्रिथवी पर अधिकांस आक्सीजन सैवालों से उत्पादित होता है अगला question हमारा है काले वन किस देश में पाए जाते हैं तो काले वन कहां पाए जाते हैं जर्मनी पे पाए जाते हैं अगला question है रेंडियार किस वायोम का जनतु है तो रेंडियार टुंडरा वायोम का जनतु है भारतिय बंद प्रबंधन संस्थान कहां आवस्तित है तो ये भोपाल में आवस्तित है तो ये रहे आज के हमारे important question आसा करते हैं आपको ये question अच्छे से समझ में आये होंगे और आपको ये याद भी हो गये होंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों में इसको सेयर करें इसी तरह से हम आगे वीडियो में आपको परैवरण और अन्य टापकों से related important question और जो theories है उस को बताते रहेंगे धन्यवाद